Jai Guru Ji, Shukrana Guru Ji, सारी संगत को जय गुरुजी। संगत जी, आपको पता है गुरुजी कैसे चमत्कार करते हैं? गुरुजी हमारी बोली हुई बात को कैसे पूरा कर देते हैं। हम कुछ पूरा बोलते भी नहीं और गुरुजी उसको समझ भी जाते हैं। गुरुजी हमसे इशारों इशारों में बात कर लेते हैं, हमारे मन की बात पढ़ लेते हैं। इसी पर एक आंटी जी का सत्संग सुनाती हूँ, जिसमें उन्होंने इस बात को बहुत अच्छे से समझाया है। ये सत्संग पूरा ज़रूर सुनिएगा, आपको बहुत सारे आंसर्स मिलेंगे। तो चलिए आंटी जी का सत्संग सुनाती हूँ। संगत जी, जैसे बोलते हैं गुरुजी बिना बोले सब कुछ दे देते हैं। यही मेरे ऊपर भजन बिल्कुल सेट होता है, क्योंकि मैं कुछ कहती नहीं हूँ और गुरुजी मेरी बात को पूरा कर देते हैं। मैं ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर को कभी नहीं भूल सकती। हुआ ये कि मेरे घर के पास गुरुजी का सत्संग था और मेरी पड़ोस की भाभी ने मुझे भी चलने को बोला। शाम को पाँच बजे से सात बजे तक सत्संग है, रेडी रहना। मैंने कहा ठीक है, हम वहाँ चलेंगे। हम वहाँ पे गए, सत्संग स्टार्ट हुआ और जैसे कि आप सबको पता है, शब्द गुरबानी चलती है और भजन भी चलते हैं। मेरा भी मन जुड़ गया और पूरा ध्यान गुरुजी के चरणों में था। तभी मैंने गुरुजी से मन में बोला, क्या मैं इतना बोला ही था कि साथ में बैठी एक आंटी ने मुझे टच करा और मेरी आँख खुली। तो उन्होंने सामने जिन अंकल के यहाँ पे सत्संग था उनकी तरफ के लिए बोला, वो आपको बुला रहे हैं। उनसे पंद्रह बीस संगत जी के डिस्टेंस पे थी और हम सिर्फ इशारों में ही बात कर सकते हैं, ये आप सबको पता होगा। मैंने उन अंकल की तरफ देखा तो वो अंकल मुझे अपने दोनों हाथों से इशारा करते हुए गुरुजी को लंगर प्रसाद ले जाने के लिए बोल रहे थे। मेरी दोनों आंखें भर आईं। वो अंकल और मैं किचन की तरफ गए और हमारे प्यारे गुरुजी का भोग लेकर मैं अपने हाथों से उनके पास गई। जब मैंने मन में सोचा था तो बस इतना ही बोला था, क्या मैं, और ये सेंटेंस पूरा था, क्या मैं भी कभी आपको भोग लगा सकती हूँ? क्या मैं आपकी बेटी इस लायक हूँ गुरुपा? ये लाइन मैं पूरी बोल भी नहीं पाई और बीच में ही उन्होंने मुझे अपने पास बुला लिया। ऐसे हैं हमारे गुरुजी। गुरुजी ने इतने संगत परिवार के बीच में सिर्फ मुझे चुना। उस दिन पूरी रात मैं नहीं सोई। सत्संग का वो मोस्ट इम्पॉर्टेंट लम्हा सोचती रही। इतना प्यार कोई नहीं कर सकता। मैंने गुरुजी का बहुत शुक्राना किया और मैंने ये भजन बार बार सुना, बिन बोले वो दिया जो कोई नहीं दे सकता।
यहीं पर आंटी जी का सत्संग समाप्त होता है। संगत जी, ये बात बिल्कुल सच है। जब भी हम गुरुजी से कुछ मांगते हैं, कभी-कभी ऐसा होता है कि हम सिर्फ सोचते हैं और गुरुजी उसको पूरा कर देते हैं। गुरुजी उसको झट से पूरा करके ही दिखाते हैं ताकि हम हैरान रह जाएं कि हमने तो अभी बात बोली भी नहीं और गुरुजी ने उसको पूरा कर दिया। ऐसे ही गुरुजी हम सबका विश्वास जीत लेते हैं ताकि हम गुरुजी पर अच्छे से विश्वास कर सकें। जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी।